यो व्हाट्सअप गाइस कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video तो गाइस यार, आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं रेंच सिमुलेटर ओके गाइस तो जैसे कि आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में मैंने अपनी ग्रैंडपा के रेंच में चिकन कोप के लिए एक बहुत बड़ा अच्छा स्पेस बनाया था। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो अभी कितनी सारी मुर्गियाँ आराम से इधर अपना बाहर निकल के खेल कूद सकती है। फ़िलहाल गेम का अपडेट आया है एंड काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हुई है और इधर एक नया पेड़ वापस से लग चुका है। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वैसे यहाँ अच्छी बात तो यह है कि लास्ट टाइम जो मैं पिग लाया था ना, वो भी अपना खा पी के अभी काफ़ी ज़्यादा बड़े और मोटे हो चुके हैं। बट मेरे को ना लास्ट टाइम आप, आप लोगों ने मुझे बताया था कि इसको इतनी जल्दी मत मारो, थोड़ा बहुत और बड़े हो जाने दो, क्योंकि जब ये बड़े हो जाएँगे ना और जब इनका फैट इंक्रीज हो जाएगा, उसके बाद अगर हम लोग इन्हें मार के बेच के आएँगे तो हमें ज़्यादा पैसा मिलेगा। फ़िलहाल यहाँ से मैं इसमें थोड़ा सा पानी भर लेता हूँ, क्योंकि जितनी भी मेरी मुर्गियाँ हैं ना, बेचारी प्यासी होंगी, क्योंकि उनके जो कूप है ना उसमें ऑटोमेटिक वाटर सिस्टम नहीं है अभी तक। फ़िलहाल क्या क्या अपडेट में आया है वो मैं अभी सब आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इसको पूरा बाल्टी को बाहर निकालते हैं। Let's go इसको उठा करना पहले उन्हें पानी दे देते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ यार वो मर जाएँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो भी हमारे लिए। अंदर से देखो कैसे हार्ट्स निकल रहे हैं, शायद शायद समझ जाओ भाई। फिलहाल यहाँ पर पानी है, वेट, पानी इनके पास है, बट इनके पास देखो खाने के लिए वीट नहीं है। वेट, मैं इनको वीट देता हूँ, क्योंकि यार तभी तो मुझे इनसे ढेर सारे एग्स मिलेंगे ना। तो यहाँ पर ये रख दिया, बट मेरे को भी वीट के भी काफ़ी सारे जो आ, मतलब कि उन्हें क्या कहते हैं यार, मैं हमेशा भूल जाता हूँ, बट हाँ मेरे को ढेर सारा वीट लेकर आना पड़ेगा। फिलहाल जो खाना मैं अपनी गाय भैंस को देता हूँ, ये भी वीट ही खाते हैं। तो एक बैग ऑफ वीट हम लोग इसके अंदर और डाल देते हैं। अब इसके चक्कर में मेरी गा, गाय भैंस बाहर क्यों आ रही हो, तुम अंदर जाओ। भैंस नहीं है मेरे पास, सिर्फ और सिर्फ एक काव है। बाकी पिग को देखो, ए मोटू डमरू अंदर चल चुपचाप, इसको अंदर लेकर चलना पड़ेगा। बाहर तो ऐसे जा रहा है जैसे पता नहीं वहां पर जैसे न्यूयॉर्क का रास्ता हो। बेचारा ये अच्छा खासा अंदर आ रहा था, बट अभी ये काव से अंदर नहीं आने दे रहे। तू यहाँ पे खड़ी हो, तू इधर आ बे यार। ओके, मैं जैसे कोई भी रास्ता खोलता हूँ ना, ये जितने भी पिग एंड काउ हैं सारे बाहर निकलने के लिए भागते हैं। मुझे भी ना एक और को लेकर आना पड़ेगा यार, ये कुछ ज्यादा ही शरारती हो रहा है। ओए मोटू चल अंदर। ओके गाइस, तो अभी फटाफट से मैं इसे भी अंदर लेकर आ चुका हूँ। गेट बंद कर देता हूँ, इसको यहाँ पर छोड़ देता हूँ। एंड इनको भी थोड़ा बहुत खाना खिलाने के लिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। इनके पास तो होगा खाना, ये देखो इनके पास ढेर सारा खाना पड़ा हुआ है। बट हाँ मुझे यार और भी बैग ऑफ वीट लेकर आने पड़ेंगे। और, और सॉरी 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 कहाँ मैंने इसको बंद कर रखा है एक दो दिन से यहीं पे। ये लो आपके लिए खाना मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अभी मेरे को चाहिए होगा ढेर सारा मिल्क, और वो मुझे मिल्क मिलेगा काउ से, एंड वो मिल्क ले जाकर हम लोग मार्केट में बेचेंगे। देखते हैं कि आखिर आज हमें काउ कितना मिल्क देती है और कितना पैसा हमें वो मिल्क बेच के मिलता है। तो यहाँ पर अपना ये है, इसके अंदर इसमें यहाँ पर अभी दिखाने लग गया कि 42 हम लोग इसके अंदर भर सकते हैं, 42 लीटर्स, ठीक है। तो यहाँ पर cow, thank you so much गौ माता जी, दूध दो जल्दी से। ओके वन टू Three four seven eight nine ten eleven twelve thirteen. Okay तो अभी पूरी एक बकेट मैंने मिल्क यहाँ से भर लिया है एंड इसको पहले हम लोग ले जाके डालते हैं अपने मिल्क टैंक में। अब देखते हैं इसके अंदर कितना लीटर हो गया। सेवन लीटर एक बार में निकला है, ठीक है। अभी ये वाली काव से तो मैंने ले लिया, ये वाली काव बाकी है। यार पिग, एक काम करो तुम जल्दी जल्दी खाना खाओ यार, मतलब पिग जितनी जल्दी खाना खाएँगे इनको मार के उतना ही ज्यादा हमें मीट मिलेगा। ओके गाइस, तो अभी मैंने एक बकेट मिल्क और भर लिया है एंड अभी काव गुस्सा करे, सॉरी सॉरी सॉरी, अभी मिल्क खत्म हो चुका है, ठीक है। ये वाली बकेट भी जो है मेरे को यार और काव लेकर आनी पड़ेगी, बट काव काफी ज्यादा महँगी है। 14 लीटर मिल्क जो है यहाँ पर हो चुका है। मिल्क टैंक उठाता हूँ, इसको ले जाकर अभी हम लोग मार्केट में बेचेंगे एंड साथ ही मुझे यहाँ पर जितने भी मेरे को एग मिले हैं ना वो भी मैं लेकर जाऊंगा मार्केट में बेचने के लिए। इसको ट्रक में रखवा लेते हैं, ये यहाँ पर रख देते हैं। एंड मेरे पास एक बास्केट थी जहां तक मुझे याद है, शायद मैंने कमरे में रखी होगी अपने, नहीं कमरे में क्यों रखूंगा, यहीं पर रखी होगी जहां तक मुझे थोड़ा बहुत याद तो आ रहा है, यहीं पर रखी थी मैंने बास्केट ला। यहाँ पर भी बास्केट नहीं है, मैंने अपनी बास्केट खो दी। तो गाइस देखो अभी ना शायद से मेरी जो बास्केट है ना जिसके अंदर मैं एग कैरी करता हूँ वो मैंने शायद से उसकी शॉप पे ही छोड़ दी मार्केट में, तो मुझे वो नहीं खरीद के लानी पड़ेगी या फिर उसी को लेकर आना होगा। बाकी यहाँ पर आप लोग एक बार ही देखो, इसको मैं साइड रखता हूँ, ये छोटे वाले को देखो भाई कितना छोटा प्यारा सा लग रहा है ये रहा भाई। वो जो हम फर्टिलाइज्ड एग ला के रखे हैं ना ये उसी से निकल कर आए हैं और इनकी आवाज़ भी कितनी ज़्यादा बढ़िया सी लग रही है। पहले मैं सारे एग बेच देता था, चाहे उसमें से मुर्गी मिले चाहे ना मिले, बट हाँ जिसमें से मुर्गी मिलती है उस एग को सेव करना जरूर है, मतलब ज़रूरी है फिलहाल। ठीक है, अभी जल्दी से मैं अपने ट्रक में बैठ चुका हूँ, ट्रक का पीछे वाला गेट बंद करते हैं और फटाफट से इसको लेकर चलते हैं सीधा स्टोर पे एंड देखते हैं कि क्या क्या नया नया सामान मार्केट में आया है, मीन्स स्टोर पे आया है इस वाले अपडेट के बाद। और मेरे को ट्रक नहीं लेना चाहिए था, मतलब अभी के लिए ट्रक नहीं लेना चाहिए था क्योंकि कुछ ज़्यादा चीज़ें खरीदने थोड़ी जा रहा हूँ मैं। वैसे पैसा मेरे पास ना ठीक ठाक पड़ा हुआ है तो ले भी लेंगे चीज़ें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल देख कर आते हैं। और मुझे आज अपने रेंच में काफ़ी सारी चीज़ें अपग्रेड करनी है, अपना रेंच अपग्रेड करना है, अगल बगल ढेर सारी चीज़ें हैं वो भी मेरे को बनानी है, वो काम होते रहेगा। ओ नहीं भाई मैंने अपने ट्रक को लाके ठोक दिया भाई सामने, बट हाँ ठीक है। ओके गाइस let's go. अभी फिलहाल मैं अपने ट्रक को लेकर पहुंच चुका हूं स्टोर पे और इस वाले अपडेट में तो स्टोर पूरा का पूरा चेंज हो गया भाई। पहले हमें सामान ना लेके अंदर जाना पड़ता था बेचने के लिए, बट अभी हमें बस ऐसे ट्रक लाके खड़े करना है और शायद से सामान भी नीचे उतारने की जरूरत नहीं, नहीं रखनी पड़ेगी, सामान तो नीचे रखना ही पड़ेगा फिलहाल। हाँ, और आंटी जी ने इंस्टाग्राम चलाना बंद कर दिया, ठीक है अभी रील्स वील्स कम चला। एंड अभी देखते हैं कि हम लोग जितना मिल्क लेकर आया ना ये कितने का बिकने वाला है। सबसे पहले चलते हैं सेल में। हाँ तो यहाँ पर ये थ्री डॉलर टोटल मेरे को यहाँ पर कितने फोर्टी टू डॉलर्स मिले ना शायद से, ठीक है। तो मतलब वन लीटर शायद थ्री डॉलर्स का बिका है, तो टोटल हमें फोर्टी टू मिल गए।
एंड अभी यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें आई हैं। सबसे पहले तो ये कूलर है, इसका यूज़ क्या है? मैं इसे कार्ट में ऐड कर लेता हूँ, किसी ना किसी काम तो आएँगे। पैन है, पैन भी ले लेते हैं, सारी सस्ती चीज़ें हैं तो ये अपने पास होनी चाहिए। एंड बैग ऑफ़ वीट भाई ये मेरे को ढेर सारा लेना है, क्योंकि जितने भी एनिमल्स हैं ना, उन्हें भाई भूख बहुत ज़्यादा लगती है। तो थ्री फोर्टी टू डॉलर्स का सारा सामान हो चुका है। स्टनर, ये गन शायद से मेरे एनिमल्स के लिए नहीं। ओ भाई ये क्या है? मैनुअल मीट ग्राइंडर। ओके तो जो हमें मीट उससे मिलता था, अभी उसके थ्रू हम लोग सामान भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर जितनी चीज़ें हैं सारी ले लेता हूँ। इलेक्ट्रिक मीट ग्राइंड, नहीं यार ये काफ़ी ज़्यादा महँगा है, इतना पैसा तो नहीं है अभी मेरे पास। बाकी जो जो सस्ती सस्ती चीज़ें थी वो मैंने सारी ले लिया है। ट्रेलर भी आया इसके अंदर, हम लोग ढेर सारा सामान, भाई बहुत सारी चीज़ें आगे। ट्रेलर है और ये मोल्ड पता नहीं क्या है, पता नहीं काउ मिल्क। ओके तो ये सूखा हुआ है शायद से, चीज़ है ये, मेनली ये चीज़ है, ठीक है। तो हम लोग इसे बेचेंगे, खरीदेंगे क्यों, हमें इसकी क्या जरूरत है। बाकी कूलर मैं थोड़े बहुत और खरीद लेता हूँ, क्योंकि ये मेरे को थोड़ा बहुत काम का आइटम लग रहा है अभी फिलहाल। हाँ जितना सामान मैंने लिया है फिर से मैं उसकी पेमेंट करना भूल गया हूँ। कार्ट में मेरे नाइन सिक्सटी एट डॉलर्स पे करने हैं, ठीक है पे कर देते हैं। और ये सारा सामान अ, मैडम जी आपने मेरे ट्रक में लोड करा दिया हो तो बढ़िया है, नहीं करा यार, इतने भी ज़्यादा सीरियस नहीं हुए हैं ये लोग, ठीक है। फिलहाल हम लोग अपना मिल्क टैंक जो है रखवाते हैं यहाँ पे। बैग ऑफ फीड को भी साइड साइड में मैं लगा देता हूँ। और भाई ये सामान फेंक के क्यों देते हो यार तुम, ये ये बहुत बड़ी बदतमीजी है भाई, सामान फेंक के दे रहे हैं यार ये लोग। यहाँ पे मैं इसे रखता हूँ। वैसे गाइस देखो, अगर अभी मुझे इतनी ज़्यादा चीज़ें मिल रही है तो सीधी सी बात है अपना जो काम है वो थोड़ा बहुत आसान हो जाएगा। ओके गाइस तो अभी फिलहाल मैंने ऑलमोस्ट सारा का सारा सामान जो है उठाकर अपने ट्रक के अंदर लोड करवा लिया है। ये लास्ट बैग ऑफ फीड था, इसे भी रखते हैं। ट्रक का गेट बंद करके जब, वाओ, ये मेरे ट्रक की छत पे भी इन्होंने सामान गिरवा रखा है यार। ये बड़े घटिया दुकानदार है, सारा सामान गिर जाएगा अभी, रुको ये देखो। नहीं ये क्या बदतमीजी है, ऐसे कौन देता है सामान। रुक जाओ, मुझे ट्रक को ना पूरा फ्लिप करना पड़ेगा ताकि सामान एक बारी सारा नीचे आ जाए। तो ओके गाइस, अभी ना फिलहाल मैंने एक एक करके सारा सामान नीचे उतार लिया है और उससे अपने ट्रक में भी लोड करवा दिया है। मतलब कि ये क्या बदतमीजी है यार, कैसे भी सामान रख के दे देते हैं ये लोग। ठीक है, सारा सामान ले लिया है, जल्दी से अपने ट्रक को स्टार्ट करते हैं और वापस इसे लेकर चलते हैं अपने रेंच पे। वैसे मैं पता है क्या सोच रहा हूँ कि एक बारी ना हम लोग कार डीलरशिप पे भी चलते हैं, क्या पता और नई नई गाड़ियां भी आई हो, मतलब मस्त मस्त कार आ जाएगी, लैम्बोर्गिनी वगैरह। <laughs> वैसे ज़्यादा हो रही है भाई, हमारा फार्मिंग का बिजनेस है और अभी तो मैं अपने फार्म को और भी बड़ा बड़ा बनाने वाला हूँ क्योंकि मुझे काफी सही सही आइडिया आए हैं। Let's go guys, फिलहाल मैं अपने ट्रक को लेकर पहुंच चुका हूं अपने घर पे। बीच रास्ते में इसको खड़ा कर देते हैं, कौन सा यहाँ पे कोई आता जाता है। तो ये जो बैग ऑफ फीट है इसे निकाल निकाल के मुझे अपनी मुर्गियों को खिला देना है पहले तो, इनकी जितनी जरूरत है, क्योंकि यार अगर इन्हें फूड नहीं मिलेगा ना तो ये मर जाएंगी और मर जाएंगी तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। बाकी बैग मैं उठा के ना यहीं पर रख देता हूँ बीच रास्ते में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपना ही घर है। और ये क्या चीज़ है, इससे शायद एक मिनट रुक जाओ, ये जहाँ तक मुझे लग रहा है ना जो हम इन पिग को मारते हैं ना, उनको मारने के बाद जो मीट मिलता है उसको इसके अंदर स्टोर कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा अपना काम, क्योंकि आप लोग को याद होगा पहले क्या करना होता था हमें आ, उनके उनको मारने के बाद हमें एक एक सामान उठा के रखना पड़ता था भाई ट्रक में ला के। बट अभी एक ही डब्बे में सारा इकट्ठा करेंगे एंड उसको ले जाके डब्बा ही बेच देंगे। लो भाई पूरा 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 डब्बा लो, इसके अंदर जितना मीट है उसके पैसे दे दो, मतलब टाइम बच जाएगा। बाकी ये एक चीज़ मेरे को मिली थी, ये क्या है? इसके लिए मुझे एक टेबल बनाना पड़ेगा। इसको मैं अपने कमरे में रखता हूँ ना, वेट, अपने कमरे में रखते हैं यहाँ पे। ये कुछ तो बढ़िया चीज़ मेरे को लग रही है। मीट ग्राइंडर इसका नाम था शायद से। इसके अंदर मैं ये डाल सकता हूँ? नहीं, इसको यहाँ पर अगर मैं रखूँ, इसके बाद press to pick and E to use, इसको you okay तो गाइस शायद से मुझे इसके अंदर मीट डालना है, then इसको गोल गोल घुमाना है, बट उसके लिए मीट भी तो होना चाहिए। एंड मीट के लिए मुझे एक पिग को मारना पड़ेगा एंड मैं उसे अभी नहीं मारना चाहता हूँ। वेट, मेरा बाथरूम कहाँ गया यार? इस वाले अपडेट में बाथरूम ही हटा दिया, एक स्टोरेज रूम दे दिया। वैसे बाथरूम की कोई जरूरत भी नहीं थी यार, स्टोरेज रूम ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके अंदर आप लोग सामान रख देंगे। घर देखो कितना ज्यादा चेंज हो गया, पहले से घर की लाइट मैंने चला दी है एंड ये रहा अपना ओवरस्कोप। और मैं अभी मार्केट गया था और बास्केट लाना मैं दोबारा से भूल चुका हूँ, बट कोई नहीं, अभी एक काम करते हैं, अपने पिग को ना थोड़ा बहुत और बड़ा होने देते हैं, उसके बाद उन्हें मारेंगे एंड दोबारा से मार्केट में जाएंगे, बास्केट भी लेकर आएंगे और उन्हें बेच कर आएंगे। देखते हैं अभी कितना पैसा हमें मिलता है। नए पिग भी तो हमें लाने हैं। फिलहाल यहाँ पर मुझे काफी सारी चीजें बिल्ड करनी है एंड उसके लिए मेरे पास पैसा तो पड़ा हुआ है इस टाइम पे। तो यहाँ पर इसको ये 125 डॉलर में और भी बड़ा हो जाएगा। ओके, इसको बड़ा करने के लिए मुझे भी ढेर सारी लकड़ियां लाकर लगानी है एंड लकड़ियां लाके लगाने के लिए मुझे पेड़ भी तो तोड़ने पड़ेंगे ना। तो सबसे पहले ये वाला पेड़ तोड़ता है। अरे मेरे ऊपर ही गिरेगा क्या भाई? आराम से मेरे ऊपर ही गिरने को हो रहा है। ठीक है, इसे मैंने चॉप कर लिया एंड रुक जाओ, इसको ना गाइस मुझे अपने छोटे वाली गाड़ी में लोड कराना होगा। इसको हटा के मैं, यार ये गैस कैन भी पूरा खाली हो चुका है, फ्यूल स्टेशन जाना होगा इसे भरने के लिए। बाकी पहले अपने इस घर को अपग्रेड करते हैं एंड यहाँ पर ना और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, वो सब जब मैं बना दूंगा ना तो ये जो मेरा छोटा सा घर है हम लोग शायद इसको भी अपग्रेड कर पाएंगे, क्योंकि ये सच्ची में बहुत ज़्यादा छोटा है एंड अपने ग्रैंडपा का रेंच जो था ना बहुत ज़्यादा बड़ा था, तो मैं इसको उतना बड़ा तो बनाना ही है, एटलीस्ट उससे बड़ा ही बनाएंगे, बट हाँ उतना बड़ा तो बनाइए ना मिनिमम। फिलहाल ये वाला पेड़ मैंने तोड़ा है, ये वाला पेड़ भी हम लोग यहाँ पर तोड़ देते हैं। अरे यार ये पेड़ आजकल ऊपर ही गिर रहा है यार, पहले नहीं गिरता था। वो तेरी प्लास्टिक का है क्या? <laughs> इसको चॉप करते हैं एंड यहाँ पर जितनी भी लकड़ियां हैं इसको हम लोग रखते हैं यहाँ पे। ओके गाइस, तो अभी मैंने सारे के सारे वुडन लॉक्स उठाकर अपने ट्रक में, सॉरी ट्रक में नहीं, ये छोटी वाली घटिया गाड़ी में रख दी हैं। एंड अभी इस गाड़ी को लेकर मुझे अपनी पीछे वाले रूम में जाना पड़ेगा जहां पर मेरा वुडन कटर रखा हुआ है। वुडन कटर नहीं कहते उससे, शायद कोई मशीन होती है और उससे वुड जो है प्लैंक में कन्वर्ट हो जाएगी कट के। पहले अपनी गाड़ी को हम लोग अंदर ले आते हैं एंड अब एक एक वुड मुझे इस मशीन पे रखनी है। एंड इस मशीन में अच्छी बात है कि फ्यूल ढेर सारा पड़ा हुआ है। मशीन मैंने स्टार्ट कर दिया है एंड वुड यहाँ पे रख दी।
ओके अभी ये जो वुड है, ये प्लैंक में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। ये दूसरी उठाता हूँ, ये हो गई। तो मुझे दो प्लैंक्स इससे मिले हैं, ये भी रखो। तो यहाँ से जितने प्लैंक बनेंगे वो सारे अपने रेंच को बड़ा करने में मीन्स अपग्रेड करने में काम आने वाले हैं। तो ओके गाइस अभी फ़िलहाल सारे के सारे वुडन लॉक्स कट चुके हैं। अब इनसे ये जो प्लैंक बने हैं, इसको मैं उठाता हूँ एंड एक बार में मैक्सिमम चार हम लोग उठा सकते हैं। एंड इन चारों को लाकर मुझे इधर रखना है, दो, तीन, चार हो गए। ठीक है तो एक, दो, तीन, चार एंड यहाँ पर रखना है हमें दोबारा से वन टू थ्री और थ्री एक बार में हम लोग थ्री उठा सकते हैं क्या? One two three four four उठा पा रहा हूँ यार मैं तो शायद नहीं थ्री उठा पा रहा हूँ। वन टू थ्री हाँ एक बार में three one two three one two three one two three one last इसको भी हम लोग रख देते हैं यहाँ पे। ओके अभी इस मशीन की ज़रूरत नहीं है, इसको बंद कर देता हूँ। खाली पीली फ्यूल वेस्ट हो रहा है। फ्यूल बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना भाई खाली पीली के पैसे ख़राब करने वाली बात है। अपनी गाड़ी को मैंने यहाँ से बाहर तो निकाल दिया है और अभी ना रात होने वाली है और मैं इसे रिवर्स में ही पूरा लेकर जा रहा हूँ। पीछे पत्थर से न टकराया बस है ओके आराम से निकाल दिया भाई। तुम्हारा भाई एकदम गाड़ी उल्टी भी एकदम मस्त चला रहा है। बस ये गाड़ी में ना बिल्कुल भी दम नहीं है पीछे को चलने में, ठीक है? तो अभी इसको हम लोग यहाँ पर रोकते हैं। वन टू थ्री फोर अब मेरे को यहाँ पर इसे लगाते जाना है। वन टू और यहाँ पर भी उठाना है। वन टू थ्री वैसे थ्री उठ रहे हैं, मैं फोर क्यों काउंट कर रहा हूँ? वन टू ये वाली साइड लास्ट रह गई है। थ्री बॉटम वाला एरिया पूरा कंप्लीट हो चुका है। यार ये रेंच पता नहीं कितना अपग्रेड होगा। मेरे पास इतनी तो काउ नहीं है जितना बड़ा मैंने इस रेंच का, नहीं इसे बार्न, ये एक्चुअली बार्न है। रेंच तो इस पूरे एरिया को कहते हैं ना। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ ये बार्न है। ये मैं अंदर नहीं जा पाऊँगा क्या? हाँ ठीक है। अभी मुझे सीढ़ियों पर चढ़ना पड़ेगा ऊपर लगाने के लिए। वन टू और ये थ्री लग जा। थ्री ठीक है। अब बाहर चलते हैं। One two three one and two और अंदर जाना पड़ेगा अभी ये वाला लगाने के लिए थ्री ठीक है। अब बस ऊपर शायद से मुझे दो तीन प्लैंक्स और लगाने हैं। वन टू थ्री ये मैं आ गया हूँ ऊपर, एक इधर लगाया, एक इधर लगाया, एक इस साइड पे। Let's go अपना जो बार्न हाउस है वो और भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है। अभी मतलब आपको ज़्यादा पता नहीं चल रहा होगा बट मैं सही बताऊँ तो पहले ये सिर्फ़ यहाँ तक था, समझ रहे हो? सिर्फ़ और सिर्फ़ यहाँ तक। बट अभी एक्सटेंड हो चुका है पीछे को, और मैं चेक करता हूँ कि क्या ये और भी ज़्यादा बड़ा होगा या फिर नहीं। यार एक तो इस जगह पे आसपास कोई रहता नहीं है, और यहाँ पर बात बात पे बारिश होने लग जाती है, पूरा भूतिया माहौल बन जाता है, और थोड़ी बहुत हॉरर फील आने लग जाती है भाई, पता नहीं क्यों। बट हाँ ठीक है, ये जगह डेंजरस नहीं है, यहाँ पर कोई भूत वूत नहीं आता है। एंड मेरे को भी चेक करना है कि क्या मैं, ओ तेरी, मैं इसको और भी बड़ा कर सकता हूँ इस बार्न हाउस को, बट मुझे करना नहीं है भाई, इतना ज़्यादा बड़ा नहीं करना है इस बार्न हाउस को। यहाँ पर और भी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि मेरे को बना लेनी चाहिए। सबसे पहले इसको तोड़ देते हैं, ये वाला कूप किसी भी काम का नहीं है, इसको तोड़ते हैं। और यहाँ पर अभी हम लोग एक बड़ा चिकन कूप बनाने वाले हैं। मैं पहले चल के ना सोता हूँ, अभी रात बहुत ज़्यादा हो गई है, बाकी काम नेक्स्ट डे करेंगे। और ये देखो भाई, कितना प्यारा स्वीट होम लग रहा है। पहले वाले घर के अपना वॉल का कलर गाइस ब्लू नहीं था ना, लाइट जला लेता हूँ। हाँ अब देखो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है बट कमरे में रोशनी नहीं हुई क्योंकि सिर्फ और सिर्फ दो लैंप है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सो जाते हैं, लेट्स गो. तो ओके गाइस, अभी फिलहाल मैं सो के उठ चुका हूँ, सुबह भी हो चुकी है। फटाफट हम लोग अपने घर से बाहर निकलते हैं, लाइट जले रहने देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ पर कौन सा अपना इलेक्ट्रिसिटी का बिल आ रहा है, बट हाँ आप लोग ध्यान रखा करो, इलेक्ट्रिसिटी बचाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक मिनट मुझे बैठना पड़ेगा, ये उठाते हैं क्योंकि ये मैं एक मशीन और लेकर आया था ना, मैंने इसे लास्ट टाइम बाहर नहीं निकाला था। इसको हम लोग, ये क्या चीज़ है वैसे मुझे बिल्कुल भी कोई आइडिया नहीं है ये मशीन किस काम आने वाले है। ई टू यूज़, इसको यूज़ करना है हमें कुछ इस तरीके से। इसमें देखो ऐसे गोल गोल तो कुछ घूम रहा है यार, इन सबसे ना कुछ ना कुछ ऐसे सॉसेस टाइप बनेगा शायद से, क्योंकि उसकी दुकान में सब बेचने का तो आ रहा था। बट हाँ अभी मैं पहले चलकर देखता हूँ कि मेरे जो पिग्स हैं वो कितने बड़े हो चुके हैं, क्योंकि अभी टाइम आ चुका है उन्हें मार कर बेच के आने का। और मतलब मेरे को दुख तो हो रहा है, बट हाँ उन्हें थोड़ा सा ना और बड़ा होने देते हैं। देखो अभी ये काफ़ी ज़्यादा हो तो चुके हैं, सिर्फ मैं एक को मारूंगा क्योंकि मुझे पता है क्या लग रहा है कि ये भी और भी ज़्यादा बड़े होंगे, मतलब इनका जो फैट है ना वो खा पी के और इंक्रीज होगा। बाकी अपने बार्न हाउस में काफ़ी ज़्यादा गंदगी है। ओ हेलो गौ माता जी कहाँ जा रहे हो आज? आज मिल्क नहीं ले रहे, टेंशन मतलब आप आराम से आराम से चिल करो। यहाँ पर काफ़ी गंदगी है, मेरे को सारी साफ करनी पड़ेगी। इधर हो गई सफाई, पीछे तो इन्होंने कोई गंदगी नहीं मचाई है, ठीक है। यार एक तो आज काफ़ी ज़्यादा गंदा फॉग वेदर हो रहा है, मतलब ऐसा लग रहा है कि जैसे बहुत ज़्यादा सर्दियां आ गई हो। एंड इस तरफ में ना गाइस मुझे कुछ कुछ चीज़ें बनानी है, वो देखो शायद यहाँ पे एक चिकन कूप और बनेगा या फिर कुछ तो इधर बन, ओके तो यहाँ पर एक रेडियो टावर बनेगा। And tower extends the scope of radio signal. Radio signal की लेकिन जरूरत क्या है, मैंने इसे बना तो दिया है बट हाँ मुझे कोई आइडिया नहीं है। रेडियो सिग्नल शायद वो जो हम टीवी वगैरह देखते हैं ना इस गेम में, उसकी रेंज बढ़ जाएगी या फिर जो इसमें रेडियो बजता है कुछ उस टाइप का चेंज होगा, ठीक है। फिलहाल लास्ट टाइम मैंने ये वाला चिकन कूप तोड़ दिया था क्योंकि मेरा प्लान है कि मैं इधर एक और बड़ा चिकन कूप बनाने वाला हूँ। ये वाला बनाने के लिए मैं सेवन फिफ्टी डॉलर चाहिए जो कि मेरे पास नहीं है, मेरे पास फाइव हंड्रेड वन डॉलर्स है और ये वाला चिकन कूप फाइव हंड्रेड डॉलर्स में बन जाएगा। तो इसको हम लोग बना लेते हैं। एंड यहाँ पर इसे बनाने के लिए हमें यहाँ पर एक चीज़ और बनानी पड़ेगी शायद। इसका क्या कॉस्ट है? अरे यार फीडिंग सिस्टम हंड्रेड डॉलर्स का बनेगा बट मेरे पास बिल्कुल पैसा नहीं है। एक काम करते हैं, अभी जो अपने पिग है ना उनको मैं मारने जा रहा हूँ, ठीक है, उनको मारते हैं। और ये पैन, पैन तो घर में रखा ही नहीं मैंने, ये पैन में खाना वाना पक, ओके तो ये पैन यहाँ पर लगेगा जब सॉसेज बनेगा ना। यार मीट लेकर आते हैं जल्दी से ना, चेक करते हैं कि आखिर इनसे क्या क्या बनने वाला है, क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ उसके लिए। और ये देखो ये छोटे छोटे ये इन्हें क्या कहते हैं यार, जो भी है छोटे छोटे चिकन्स है ना, मतलब हाँ छोटे छोटे चिकन ही कहेंगे, ये धीरे धीरे बड़े होते जा रहे हैं। और जब ये आवाज़ निकालते हैं तो काफ़ी ज़्यादा प्यारी स्वीट सी आवाज़ आती है भाई इनकी। बाकी ओ, ये कैसा गेट है यार, ठीक है। तो अभी मैं अंदर आ चुका हूँ। And pig sorry bro, but अभी मेरे पास कोई भी ऑप्शन नहीं है, मुझे इन लोग को मारना ही पड़ेगा। अपनी गन मैंने बाहर निकाल लिया है। सबसे पहले से हम लोग कर लेते हैं रीलोड। भाई साहब एकदम पूरा पूरा आर्थर मॉर्गन हो रहा है रेड डेड रिडेम्पशन का। पूरा ऐसे रिलोड कर रहा है। एंड सॉरी ब्रो मुझे भी मारना पड़ेगा। बेचारी जितनी भी गायें हैं वो डर के भाग गई। मेरे पास अभी कोई ऑप्शन नहीं है यार। देखो, अगर अभी पैसा कमाना है तो यही सबसे ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन है अपने पास। ये लास्ट टाइम जितना बड़ा नहीं हुआ था, इसने उतना सामान नहीं दिया है। एंड वो भी बेचारा डर, नहीं नहीं, तेरे को नहीं मारूँगा, तेरे को बाद में मारूँगा जब तू और बड़ा हो जाएगा। तो हाँ अभी वो जो, बे, कुछ भी। हाँ तो गाइस ये जो अपने पास कूलर है ना, इसको हम लोग लेकर चलते हैं और इसके अंदर वो जो मीट है ना, वो सारा का सारा हम लोग अभी भर लेते हैं। बंद बंद बंद, अंदर चलो सबके सब। हाँ ये अलग ही भागने में लगे हुए हैं। अब मैं ट्राई करता हूँ। ये एक, ओके, नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं भर पा रहा। वेट इसको उठाया and E to put in okay अभी काफी ज्यादा सिंपल हो गया ना काम। अब बस मुझे कुछ इस तरीके से सारा की सारी चीजें जो है इसमें भर लेनी है और एक ही बार में बेच कर आनी है। एक में सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्व पॉक चॉप आ सकते हैं। वेट मुझे यहाँ पर एक और कूलर, यार ये सही चीज़ है, मैं और खरीद लूँगा ये। तो ये मैं लेके आ चुका हूँ इधर दूसरा पॉक चॉप एंड इसके अंदर भी मैंने ये भर लिया है। एंड जो दूसरा वाला पिग है ना, इसको भी हम लोग मार देते हैं अभी, क्योंकि आ, मेरे पास ऑप्शन नहीं है। बाय ब्रो, सॉरी। ओके तो अभी मैं तीसरा वाला भी ये जो कूलर है इसे लेकर आ गया हूँ। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, इसको यहाँ रखते हैं। ये वाले में सिर्फ और सिर्फ टू पीस हैं, तो वन एंड टू, तो ये हो गया टोटल फोर। यहाँ पर थोड़ी बहुत गंदगी ऐसे साफ करते हैं। एंड अभी इन तीनों बॉक्सेस को ले जाकर मुझे रखना है यहाँ से बाहर, क्योंकि इन्हें गाड़ियों में लोड करवाना है। और शॉर्टकट देख रहे हो तुम भाई, मैं कैसे रखना हूँ, ये ये जंप मार के उधर, अभी सीधा गाड़ी में लोड करा लेंगे वहां से। ये गए, ये जंप और इधर रख दिया, ठीक है। वैसे गाइस देखो अभी सुबह के टाइम पे कैसा मौसम हो रहा था और अभी कितनी ज्यादा बढ़िया धूप निकल चुकी है, मतलब ऐसा देखने को भी नहीं नजर आ रहा है, सूरज एकदम अंधेरा अंधेरा सा दिख रहा है वहां पे देखने में, ठीक है। तो भी जो तीनों चीजें मैंने ली है ऐसे गाड़ियों में लोड करवा देते हैं। ओके तो ये तीसरा वाला कूलर भी मैंने उठा लिया है, बट अभी मुझे एक चीज याद है कि मुझे इसमें लोड तो कराना है, बट उससे पहले ये जो मैं मशीन्स खरीद के लाया हूँ मुझे यहाँ पर चेक भी करना है कि आखिरकार ये काम कैसे करता है। मैं इसमें से ओपन करके जितना चाहूँ उतना निकाल सकता हूँ। एंड इसमें मुझे अगर डालना है तो कहाँ से डलेगा ये? इसके अंदर तो यार पॉक चॉप कहीं से भी डल नहीं रहा है। वेट, कुछ तो इसमें करना पड़ेगा, शायद इससे ग्राइंड होगा पहले। तो गाइस देखो शायद से मीट का ना यहाँ पे कोई भी यूज नहीं है। ये जो मशीन है ना ये किसी और यूज के लिए बनी है, या फिर ऐसा हो सकता है कि पहले हमें मीट को किसी अलग रूप में, मतलब कि किसी और चीज में कन्वर्ट करना पड़ेगा, then उसके बाद वो उस मशीन में डल के ऐसे मतलब एक टाइप से ना चॉप होके पूरा कट होके निकलेगा। फिलहाल अब ये काम करते हैं, इसे बेच कर आते हैं और जो नई वाली मशीन आई है ना मुझे वो सारी की सारी खरीद के अपने घर पर ना लेकर आनी है, तभी हम लोग अच्छी अच्छी चीज़ें बनाकर उन्हें मार्केट में बेच के ढेर सारा पैसा कमा पाएंगे। वैसे चीज़ भी हम लोग बना सकते हैं और मुझे अच्छे से मालूम है चीज़ को बनाने के लिए हमें मिल्क चाहिए जो कि हमें गाँव से मिल जाएगा, बस। उसके अलावा क्या कुछ कुछ प्रोसेस होता है उसे बनाने का, वो मुझे देखना पड़ेगा। बट हाँ अभी काफ़ी मस्त मस्त चीज़ें आ चुकी हैं। ओके गाइस तो अभी फिलहाल मैं अपने ट्रक को लेकर वापस से स्टोर पे पहुंच चुका हूँ। फटाफट हम लोग अपनी प्यारी सी एक ब्रेक यहाँ पे मार के ट्रक से बाहर निकलते हैं, चलते हैं अभी जल्दी से अंदर और चेक करता हूँ कि जो सामान ट्रक में पड़ा हुआ है वो डायरेक्टली बिक जाएगा या फिर मुझे उसे बाहर नहीं रखना पड़ेगा। और भाई साहब 841 डॉलर्स हो गए एक ही बार में।
भाई भाई, एक मिनट यहाँ पर अभी नहीं नहीं कूलर नहीं सेल करने, मुझे बस उसके अंदर का पॉक चॉप सेल करना था। एंड अभी मेरे पास यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पैसा हो चुका है। और अगर मैं चाहूँ तो ये वाली जो मशीन है, मैंने लास्ट टाइम ये खरीदी थी मैनुअल मीट ग्राइंडर बट इससे कुछ हुआ नहीं, इसके अंदर मीट गया ही नहीं। मैनुअल सोसेज स्टफर एंड ये है इलेक्ट्रिक मीट ग्राइंडर इसका भी कोई यूज़ नहीं है। इलेक्ट्रिक सॉसेज स्टफर यार ये दोनों इलेक्ट्रिक वाले मटेरियल है, ये नॉर्मल है। बट इसका यूज़ कैसे होगा मुझे वो देखना पड़ेगा। कहीं ऐसा तो नहीं कि पहले हमें मीट को पैन में डालना हो, फिर उसे बॉईल करना हो, ऐसा भी कुछ हो सकता है। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैंने दो पिग मारे थे तो अभी मैं इधर से दो पिग और खरीद लेता हूँ। वैसे उन दोनों पिग से अपना ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ टू हंड्रेड डॉलर्स का फ़ायदा हुआ है, क्योंकि सीधी सी बात है सिक्स हंड्रेड डॉलर के तो मैंने खरीदे ही थे। तो यहाँ से भी ढेर सारे चिकन्स मैं और खरीद लेता हूँ। वैसे ज़्यादा नहीं हो गया, मैंने कुछ ज़्यादा चीज़ें खरीद ली। रुक जाओ not enough money wait मैं सब कुछ नहीं खरीद पाऊंगा, मुझे इसे कम करना पड़ेगा। चिकन एक काम करते हैं, दो ही लेके चलते हैं, दो पिग। ठीक है, अभी ये सब मैंने यहाँ से खरीद लिया है। और ये वाली जो मशीन है, मेरे पास ज़्यादा पैसा नहीं बचा है, वन फोर्टी वन छोड़ो यार, बैग ऑफ वीट ले लेते हैं। अभी हम लोग यहाँ से सारा सामान लेकर निकलते हैं। बाय बाय आंटी जी। अभी हमारा इधर से आना जाना बंद हो जाएगा, क्योंकि वो वाले गेट की कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हम लोग सीधा यहाँ पर लाकर, ओए, वेट, ओए, इधर आ, वहाँ का जा रहा है। गेट खोलते हैं और इसे भरते हैं अंदर। एक पिक को तो मैंने अंदर रख दिया है, बारी है दूसरे पिक की, इसको भी हम लोग अंदर यूं आजा भाई, कहाँ रह गया? हाँ ठीक है, ये भी अंदर आ चुका है। मैं खुद अंदर चला गया, वो कहाँ है? ओके, तो वो भी अंदर चला गया है। आ जाओ चिकन, टाइम नहीं है मेरे पास। वन, ये हो गई टू, तो और बास्केट जो मैंने सारी निकालती ये भी रखते हैं, सारी बास्केट्स भी हो गई। बैग ऑफ वीट की पेमेंट नहीं करी थी, सॉरी, मैंने अभी पेमेंट कर दिया है। एंड अब जो बैग ऑफ वीट मिले इसको भी उठाकर वन, एंड ये हो गया अपना टू। तीसरा वाला कहाँ है? मैंने तीन खरीदे हैं, ठीक है, ये रहा। इसको भी उठा के रखते हैं सीधा अपनी गाड़ी के अंदर। ओ ओ वेट, जगह ही नहीं सेट हो रही भाई। हाँ ठीक है, इसको बंद करते हैं, चलते हैं जल्दी से। Let's go. Truck में आ चुका हूँ। रेडियो सिग्नल का क्या यूज़ है वो भी मुझे देखना है। एंड अभी मैं डायरेक्ट अपने घर नहीं जाने वाला हूँ। आ, मैं हूँ अभी यहाँ पर और कार शॉप है यहाँ पर। पहले हम लोग चलते हैं कार शॉप पे और देख कर आते हैं कि आखिरकार कौन कौन सी नई गाड़ियां आई है। आई भी है या फिर नहीं आई, कोई आइडिया नहीं है, बट हाँ होते हुए चलते हैं। ओके गाइस, तो अपने ट्रक को फुल स्पीड में भगाता भगाता मैं डीलरशिप तक पहुंच चुका हूं और मुझे लगता नहीं है कि यहाँ पर कोई भी नई गाड़ी आई होगी, क्योंकि इन्होंने जो शॉप के लिए लगा रखी है अभी भी वहां पर वही गाड़ी खड़ी है। रुक जाओ सर, मैं खुद चेक कर लेता हूँ कि तुम्हारे पास कोई गाड़ी आई भी है या फिर नहीं। तो सबसे महंगी गाड़ी इनके पास एसयूवी है, ये तो पहले भी थी ना शायद। बहुत सस्ती है यार, ये वन थाउजेंड डॉलर्स की तो है। नहीं, मेरे हिसाब से कोई भी गाड़ी यहाँ पर नहीं आई है। ठीक है, बाहर में जाओ, मुझे चाहिए अभी नहीं था वैसे कुछ, ठीक है ना। ओके, तो वापस बैठते हैं हम लोग अपने ट्रक में और अभी जल्दी से इसे लेकर यहाँ से निकल लेते हैं। अब वापस जा रहा हूँ, बीच रास्ते में गैस स्टेशन पड़ेगा तो वहां से, अ, ट्रक में थोड़ा बहुत फ्यूल भी भरवा लेंगे। ओके गाइस, तो ये हम लोग पहुंच चुके हैं फ्यूल स्टेशन। फटाफट से अपने ट्रक को यहाँ पर खड़ा करते हैं, इसको उठाते हैं। एंड यहाँ पर कोई रहता वहता नहीं है, इसलिए फ्यूल हमें खुद ही भरना पड़ता है इधर। तो इसको मुझे लगाना है कुछ इस तरीके से यहाँ पे, ये लग गया। और तार देख रहे हो भाई कहाँ से आ रही है, तार नहीं मतलब उसकी पाइप देखो भाई कहाँ से आ रही है। एंड अभी मुझे यहाँ से इस मशीन को स्टार्ट करना है, पैसे कटना शुरू।
देखते हैं भाई कितना टाइम लगेगा इसे भरने में, यहाँ पे पता चल जाएगा हमें। ओके शायद वो भर भी चुका है। ठीक है, मैं जब तक वहाँ पहुँचा नहीं, उससे पहले वो भर गया है। ओके गाइस तो अपने ट्रक में टोटल 51 लीटर फ्यूल गया है एंड 1 लीटर 1 डॉलर का है। तो 51 डॉलर अपने यहाँ से कट चुके हैं एंड इसको उठाकर मैं वापस यहाँ पे रख देता हूँ। ये मैंने रख दिया है, मैंने रखा नहीं, मैंने उसे ऐसे ही छोड़ दिया और मैं ट्रक में बैठ चुका हूँ। Let's go, मुझे यहाँ पर कोई काम भी नहीं है, वापस चलते हैं घर पे। तो चलो भाई, अभी फिलहाल मैं अपना ट्रक लेकर वापस से अपनी ग्रैंडपा के रेंच पे पहुंच चुका हूँ। सबसे पहले तो अपने ट्रक को हम लोग यहाँ पर साइड में खड़ा करते हैं, क्योंकि जो मैं पिग लेकर आया हूँ मुझे उनको सबसे पहले यहाँ पे उतार कर बाहर करना है। तो चल भाई यहाँ से बाहर निकल फटाफट से। वो गया बाहर और ये देखो भाई किसी सन की सन एक्चुअली माउंटेन्स के पीछे जा चुका है। और पिग वो तेरी वहां का जा रहा है भाग के। हेलो, अबे मैं इतनी दूर से तेरे को लेकर आया और तू भाग के जा रहा है, जल्दी आ। ओके तो फटाफट से हम लोग इसे करते हैं अंदर। आ जा, आ जा, आ जा भाई टाइम। ओके तो एक पिग तो अंदर आ चुका है, इसको मैं इससे जो लिड है इसे तोड़ता हूँ एंड ये रस्सी बंद करते हैं। ओके तो दोनों पिग को मैंने यहाँ से बाहर निकाल दिया है एंड दूसरे वाले पिग को देखो इधर आ, भाग के जा रहा है उधर। तो चल भाई तू भी अंदर आ जा फटाफट से। ओ कहाँ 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 बाहर, कहाँ बाहर कहाँ, हेलो वापस अंदर चलो, ठीक है ना, सिर्फ मैं जाऊंगा बाहर। इसे गेट खोल के मुझे तुरंत बाहर निकलना है, वरना ये सारे बहुत उद्यमी हैं। फिलहाल काम करते करते रात हो चुकी है और जो नई वाली चिकन्स लेकर आया हूँ उसको भी मैं अपने नए वाले चिकन कूप में ले जाके छोड़ रहा हूँ एंड वहां पर अभी मुझे वाटर डालना है। वैसे एक काम करता हूँ, ये वाला चिकन कूप बहुत बड़ा है, टेम्पररी हम लोग यहीं पर रहने देते हैं और धीरे धीरे जो छोटी वाली चिकन्स हैं ये बड़ी होते जा रही हैं। भाई काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। ओके गाइस फिलहाल आज हमने बहुत सारा काम कर लिया, रेंच को भी अपग्रेड कर दिया, नया चिकन कूप बना दिया, पीछे एक टावर बना दिया एंड दो तीन पिग्स को लेकर भी आ गए हैं और दो तीन को मार के बेच भी आए हैं, पैसा भी थोड़ा बहुत कमा लिया है। बट हाँ, जब तक अपने पास बहुत ज़्यादा पिग नहीं हो जाएंगे ना, वो भी बड़े वाले, तब तक अपना कोई ज़्यादा फायदा नहीं होने वाला। फिलहाल मेरे को पता है क्या लग रहा है कि हमें पहले से यहाँ, आप लोग मुझे कमेंट्स में बताना कि क्या हो सकता है। मुझे इसे बॉयल तो नहीं करना होगा, मैं इसको नहीं, इसमें नहीं रख सकता, ऐसा नहीं होगा यार। मुझे वो जो मीट है ना उसको इसके अंदर तो डालना है, बट वो जा ही नहीं रहा है, जबकि इलेक्ट्रिक भी नहीं है, इलेक्ट्रिक वाले दूसरे हैं, वो डायरेक्टली उसमें ऑटोमेटिक हो जाएगा, बट ये तो मैं मैनुअली भी नहीं कर पा रहा हूँ फिलहाल। हाँ, अगर आपको आज की वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना। इस वीडियो पर मैं एम करता हूँ फोर लाख लाइक के लिए, तो सभी लोग जाओ जल्दी से लाइक का बटन दबा के गोल कंप्लीट कर दो। और जो भी चैनल पे नहीं हुआ है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो एंड मेरे से बात करने के लिए आप लोग डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर सकते हो, इंस्टाग्राम डिस्कॉर्ड दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो आज के इस वाली वीडियो में इतने ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.